वीरेंद्र गंभीर मुंबई से इनका सवाल ऐसा है कि आपने जो इवोल्यूशन की बात कही उसमें कहा था कि पहले एक पेशीय प्राणी एमीबा जैसा पैदा हुआ और एक बीज से वैसे ही प्राणी निकलता है या फिर वैसे ही पेड़ पैदा होता है, तो फिर इतनी अलग-अलग जातियां कैसे पैदा हुई? यह सवाल आम इंसान को हमेशा होता है। उसके लिए मैं आपको रिक्वेस्ट करूंगा कि कृपया आप ये इवोल्यूशन की थियरी जानने वाले किसी प्राध्यापक से मिलिए और उसकी बारीकियां समझ लीजिए। इस पर कुछ अच्छी किताबें हैं। मानवाची कहानी नाम का मराठी में एक किताब है। प्रभाकर संझगिरी कर कर एक सोशलिस्ट कार्यकर्ता ने ये लिखी है। माणूस महाबलाढ्य कसा झाला, एक रशियन प्रकाशन है। इनमें आपको कुछ इवोल्यूशन की ये बारीकियां पढ़ने को मिलेगी, सीखने को मिलेगी। नेचर के नियम के अनुसार हमेशा एक बीज का सेम रिप्लिका होता है। जैसा आपने एक आम का बीज पेड़ बोया जमीन में, उसमें से पेड़ उगेगा, बाद में आम लगेंगे, उसी ढंग के बीज उसमें से निकलेंगे। लेकिन नेचर में कभी-कभी म्यूटेशन होता है। ये म्यूटेशन एक्सीडेंट्स होते हैं। कभी-कभी हम सुनते हैं कि एक मां को बेटा हुआ, उसके दो मुख निकले। कभी-कभी एक बेटा पैदा हुआ, उसके छह हाथ निकले दो के बजाय। जानवरों के बारे में भी हम सुनते रहते हैं। ये म्यूटेशन के ही परिणाम है। कुछ नेचर में ऐसे बदलाव हो जाते हैं कि जिसके कारण ऐसा कुछ तो भी होता है। इसमें जो बदलाव होते हैं वो नेचर में टिकने लायक होते हैं, इतने सशक्त होते हैं, वो नेचर में टिकते हैं और उसमें से नई प्रजाति पैदा होती है। दूसरा, एक ही प्रजाति, जैसे बिल्ली है, हम टाइगर को भी कैट कहते हैं, शेर को भी कैट कहते हैं, और हमारे घर में जो बिल्ली होती है उसको भी कैट कहते हैं। बिग कैट, छोटी कैट। एक ही बिल्ली जंगलों में रही, उसको संघर्ष जिस ढंग से करना पड़ा उसमें से वो बड़ी होती गई। हिमालय के एरिया में रही तो उसको बहुत बाल आए, अलग ढंग का टाइगर बना, कहीं सफेद बना। सेम बात इंसान की है। हर इंसान अफ्रीका में ही पहले पैदा हुआ है, बाद में दुनिया में फैलता गया। उनमें से कुछ काले हैं, कुछ बहुत गोरे हैं, कुछ पिग्मी हैं, कुछ मंगोलियंस हैं।
जमात तो मानव की एक ही है। वातावरण के अनुसार प्राणी जगत अपने आप को ढालता है, वनस्पति जगत अपने आप को ढालता है, परिस्थिति के अनुसार ढालता है, उसमें से भी कुछ परिवर्तन होते हैं। लामार्क का विकासवाद का सिद्धांत है, जिन चीजों का हम ज्यादा उपयोग करते हैं वो नेचुरली ज्यादा सशक्त बनते जाती है, जिनका उपयोग नहीं करते हैं वो धीरे-धीरे निकल जाती है। ये तीनों चीजों का मिला-जुला परिणाम अलग-अलग प्रजातियाँ निर्माण होने में होता है। म्यूटेशन, वातावरण के अनुसार अपने आप को ढालना, तो पीढ़ियों तक चलता है। एक पीढ़ी में नहीं ये परिवर्तन नहीं होता है, कई पीढ़ियों के बाद परिवर्तन दिखता है हमको, जो फिर नेचुरली बनता है, उससे एक नई जमात उसमें से तैयार होती है। और तीसरा ये विकासवाद का सिद्धांत, ये तीनों का मिला-जुला परिणाम जो है ये करीबन 250 करोड़ सालों में ये परिवर्तन हुआ है। हमारी आयु ज्यादा से ज्यादा 100 साल, 250 करोड़ साल, ये हमारे लिए बहुत बड़ा, बहुत बड़ा काल है, टाइम है। 100 साल भी हमारे लिए बहुत बड़े लगते हैं। इंसान की आयु 10 लाख साल की है, ये 10 लाख साल भी बहुत बड़ा काल है। और आजकल तो हम इस साइंस का उपयोग, जो नेचर का ये साइंस है, उसका उपयोग तो खुद करते हैं, वनस्पति के बारे में बड़े पैमाने पर करते हैं। एक पेड़ का कलम दूसरे के साथ में कर देते हैं, नई प्रजाति पैदा करते हैं। ये नेचर के ही नियम है जो हम खुद डेलिबरेटली उपयोग में लाते हैं। सेम प्राणियों के बारे में हुआ है, हम अलग-अलग प्राणी निर्माण किए। जैसे कि बात है, गधा था, घोड़ा था, गधा और घोड़े के मिलन से हमने खच्चर तैयार किए। खच्चर ज्यादा ताकतवान होते हैं, ज्यादा सहनशील होते हैं। गधे दौड़ नहीं सकते ज्यादा, घोड़े बहुत दौड़ते हैं, बहुत फुर्तीले होते हैं, लेकिन उनकी ताकत इतनी नहीं होती है, इतने टिकाऊ नहीं होते हैं। दोनों का बीच में का निकला खच्चर, दोनों के गुण उसमें आए। तो ऐसे हमने कई ये नेचर के जो नियम हैं उसका उपयोग कर कर हमने भी अलग-अलग जातियाँ निर्माण की हैं, प्रजातियाँ निर्माण की हैं, पेड़ों की, कुछ प्राणियों की। नेचर में कई सालों से होते आया है।
तो ये इवोल्यूशन की थियरी है। उसके कुछ हिस्से मैंने आपके सामने रखे। इसके बहुत डिटेल्स में जाना बहुत मनोरंजक है। कभी अगर इवोल्यूशन ये विषय सेपरेट लूंगा तो मैं बहुत डिटेल्स के साथ में आपके सामने रखूंगा।
अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो उसे ज़रूर लाइक करें। लोगों में ये अवेयरनेस फैलाने में हमारी मदद करें। वीडियो को ज़रूर शेयर भी करें। तो हमारे यूट्यूब चैनल shyam manav को विजिट करें। ऐसे सारे वीडियोस का आनंद लेने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। उसके लिए सब्सक्राइब बटन दबाएं। नए वीडियोस का नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन दबाएं।